नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव Current Affairs Program में मैं पोखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। और जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में कहा था, नेक्स्ट वीडियो में मैं दिसंबर के current affairs को लेकर आऊंगा। तो इस वीडियो के माध्यम से फर्स्ट से लेकर 9th December 2022 तक के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs है उसको हम लोग एनालाइज कर लेंगे। और बिना टाइम को वेस्ट करे अपन स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं खाली स्लाइड पे, और खाली स्लाइड पर कौन मिलेंगे तो एक साहित्यकार। चलिए अब याद रखने का एक बहुत इजी ट्रिक बताता हूं आपको। Raipur में एक दुकान है जिसका नाम है क्या, मुकुंद रेडियो। अब रेडियो है तो रेडियो में क्या बज रहा है, गजल। तो मुकुंद रेडियो, रेडियो में बज रहा है गजल। और ये गजल कैसा है, तो गजल है एकदम प्यार वाला। प्यार वाला मतलब माया वाला। क्लियर है ये? ठीक। चलिए अब थोड़ा सा पॉइंट्स को जोड़ते हैं। तो मुकुंद से याद रखना है साहित्यकार मुकुंद कौशल। क्या याद रखना है? मुकुंद कौशल। गजल से क्या है, तो है छत्तीसगढ़ी गजल, इनकी पहली रचना। इनकी दूसरी रचना है मोर गजल के उड़त परेवा। तो मैंने क्या बताया, मुकुंद से साहित्यकार हैं, क्या नाम है, मुकुंद कौशल। और गजल जो है, गजल से इनकी पहली रचना क्या है, छत्तीसगढ़ी गजल। और दूसरी रचना क्या है, मोर गजल के उड़त परेवा। अब बच गया क्या, मया। तो मया से इनकी रचना है मया के मुंदरी। क्या है मया, तो मया के मुंदरी। डन। तो हमने क्या देख लिया, साहित्यकार को देख लिया और इनकी तीन इंपॉर्टेंट रचनाओं को देख लिया। चलिए अब आ जाते हैं लास्ट वीडियो से क्वेश्चंस पे। तो लास्ट वीडियो में मैंने पूछा था आपसे कि राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू के द्वारा लैंड एडवेंचर अवार्ड छत्तीसगढ़ के किस पर्वतारोही को मिला था, तो सुश्री नैना सिंह धाकड़ जी सही आंसर हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, तो एसआरएस 2018 से 2020 के आंकड़ों के अनुसार हमारे प्रदेश में प्रति 1 लाख जीवित जन्मों में मातृ मृत्यु दर कितनी, तो 137 हमने देखा था, जो कि ऑप्शंस में नहीं है, इसलिए क्या आएगा आंसर, उपरोक्त में से कोई नहीं।
थर्ड देखिए, छत्तीसगढ़ उप स्वास्थ्य केंद्र स्तर पर एनक्यूएएस सर्टिफिकेशन हासिल करने वाला देश का कौन से नंबर का राज्य है? तो चौथा, इसको भी हमने लास्ट वीडियो में देखा था। और नेक्स्ट क्या है, वजन त्योहार 2022 के जारी आंकड़ों के अनुसार प्रदेश में पिछले एक वर्ष में कुपोषण की दर में कितनी कमी आई है? तो 2.1%, इसको भी हमने लास्ट वीडियो में क्या किया था, देख लिया था। चलिए अब एक तारीख से नौ तारीख के बीच के जो महत्वपूर्ण current affairs है उसमें अपन आ जाते हैं। तो सबसे पहला ही टॉपिक है क्या, तो डेल्टा रैंकिंग। अब आप सभी को पता है, ऑलरेडी अपन कई बार देख चुके हैं current affairs में कि डेल्टा रैंकिंग जो है ये जारी करता है कौन, नीति आयोग। अब ये जो डेल्टा रैंकिंग जारी हुई है कौन से मंथ के लिए, तो अक्टूबर मंथ के लिए, ठीक है। और किसकी है, तो स्वास्थ्य और पोषण की। तो स्वास्थ्य और पोषण की और ओवरऑल रैंकिंग्स भी हैं। महीना कौन सा है, तो अक्टूबर है। अब स्वास्थ्य और पोषण इस क्षेत्र में कहूँ ना तो प्रथम स्थान भारत में रहा है किसका, तो सुकमा। अब सुकमा क्या है, आकांक्षी जिला है, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट है। मैं आपको ऑलरेडी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम समझा चुका हूं। छत्तीसगढ़ में दस जिले हैं ये भी बता चुका हूं, दसों को याद करने का तरीका भी बता ही चुका हूं। तो प्रथम स्थान फर्स्ट प्लेस किसका रहा है, सुकमा का रहा है। और एट्थ प्लेस इसमें रहा है किसका, नारायणपुर का। तो फर्स्ट रैंक सुकमा है, एट्थ किसका है, नारायणपुर का है, स्वास्थ्य और पोषण में, ठीक है। ओवरऑल कहोगे तो ओवरऑल में सुकमा थर्ड है और नारायणपुर फोर्टीन्थ। तो क्या ध्यान रखना है, अक्टूबर मंथ की जो रैंकिंग है ओवरऑल में सुकमा थर्ड है, नारायणपुर फोर्टीन्थ है, लेकिन सिर्फ स्वास्थ्य पोषण कहोगे हेल्थ न्यूट्रिशन तो उसमें सुकमा फर्स्ट है और एट्थ कौन है, नारायणपुर। ठीक बात है। अब कुछ और चीजों को देखते हैं। तो महिला एवं बाल विकास विभाग के अंतर्गत सुकमा जिले के आंगनबाड़ी आंगनबाड़ियों में गर्भवती और जो शिशुवती महिलाएं हैं उनको पूरक पोषण या न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट आहार प्रदान करने की दर कितनी है, 99.14। तो बहुत जरूरी है खुद महिला के हेल्थ के लिए भी और बच्चों के लिए हेल्थ के लिए भी। तो 99.14% प्रतिशत है शिशुवती और गर्भवती महिलाओं को पूरा पोषण आहार प्रदान करने में किसका, तो सुकमा डिस्ट्रिक्ट का। क्लियर है ये। तो इस अगर मैं बात करूं स्लाइड की तो सबसे पहले अभी प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें क्या-क्या याद रखोगे, तो प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे पहले पूछेगा कि एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स में ये जो डेल्टा रैंकिंग है कौन जारी करता है, नीति आयोग। ठीक है। छत्तीसगढ़ में कितने एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो 10। ये क्वेश्चन पीएससी पूछ भी चुका है, कौन है कौन सा नहीं है करके डिटेल में ही पूछा जा सकता है। फिर पूछ देगा अक्टूबर मंथ में स्वास्थ्य पोषण में फर्स्ट किसको मिला है, तो सुकमा, एट्थ नारायणपुर, इसको याद रखना है। ओवरऑल में सुकमा क्या रैंक मिला है, थर्ड। ओवरऑल में नारायणपुर को क्या मिला है, फोर्टीन्थ। इतने सारे क्वेश्चंस जो हैं वो इस स्लाइड में बन सकते हैं। क्लियर है? तो इतनी सारी चीजों को याद रखना है। इसके अलावा अगर हेल्थ से संबंधित कोई ऐसे आ रहा है तो इन डिस्ट्रिक्ट्स की बेहतर रैंकिंग है, इस फैक्ट को आप यूज भी कर सकते हैं। क्लियर है? अब ये जो ओवरऑल रैंकिंग मिली है वो जिले में स्वास्थ्य, पोषण, शिक्षा के साथ ही अन्य क्षेत्र में जो बेहतर प्रदर्शन हुआ है उसके कारण मिली है सुकमा को overall third ranking, overall category में थर्ड रैंकिंग। क्लियर है ये? चलिए, तो इतना ध्यान में रखना। अब नेक्स्ट आ जाते हैं अपन। अब नेक्स्ट न्यूज क्या है? तो ग्लोबल अचीवर्स इस अवार्ड का हुआ सिक्स्थ एडिशन, संविधान दिवस के दिन। आयोजनकर्ता कौन है? तो गोपाल किरण समाज सेवा संस्थान, ग्वालियर, मध्य प्रदेश वाले। ठीक है, तो गोपाल किरण समाज सेवा संस्थान ग्वालियर मध्य प्रदेश के द्वारा आयोजित किया गया global achievers doctor Bhimrao Ambedkar award 2022। कहां पर किया गया? तो AMA Ahmedabad management association Gujarat. ठीक है, अहमदाबाद में ही है ये। छत्तीसगढ़ से मिला किनको है? तो ध्यान रखना श्री दौलत राम कश्यप, इनको मिला है छत्तीसगढ़ से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अवार्ड 2022। अब श्री कश्यप जो हैं वो छत्तीसगढ़ के जो दूरस्थ क्षेत्र हैं वहां पर विशेष पिछड़ी जनजातियां जैसे कि बैगा, इनकी आजीविका मतलब लाइवलीहुड, महिला एवं बच्चों के स्वास्थ्य, शिक्षा, शांति सद्भावना, बच्चों के अधिकार पर जिला कबीरधाम, मुंगेली, राजनांदगांव में सक्रिय रूप से क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। तो बेसिकली ये जो दौलत राम कश्यप जी हैं ये असल में हैं कौन? तो एक सोशल वर्कर हैं। और इनका योगदान आप देखिए तो खासकर बैगा जनजाति और उस जनजाति की आजीविका, महिला, बच्चों का स्वास्थ्य, बच्चों के अधिकार, इन संबंध में ये काम कर रहे हैं। कहाँ कहाँ पर? तो डिस्ट्रिक्ट है कबीरधाम, मुंगेली और राजनांदगांव। कभी याद रखना हो ना कि बैगा ट्राइब कहाँ कहाँ छत्तीसगढ़ में मिलती है, तो याद रखना जहाँ जहाँ मैकल पर्वत हैं वहाँ वहाँ आपको बैगा जनजाति देखने को मिलेगी। तो डोंगरगढ़ के नॉर्थ की ओर चले जाओ तो थोड़ा हिस्सा राजनांदगांव का, उसके बाद खैरागढ़ हो गया, उसके बाद कौन सा डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा, कबीरधाम, उसके बाद मुंगेली और इवन जीपीएम गौरेला पेंड्रा मरवाही तक पूरा पूरा आपको क्या देखने को मिलेगा, मैकल पर्वतों का बेल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो ध्यान रखना मैकल पर्वतों में ही निवासरत है ये बैगा जनजाति, ये छत्तीसगढ़ की विशेष पिछड़ी जनजाति है। और बैगा जनजाति के एकीकृत विकास के लिए, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट के लिए एक एजेंसी है इंटीग्रेटेड ट्राइबल डेवलपमेंट एजेंसी बोलते हैं, एकीकृत जनजाति विकास अभिकरण। कहां पर है ये? कवर्धा। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि बैगा विकास अभिकरण कहाँ है? क्या लगा कहोगे? कवर्धा में है बैगा विकास अभिकरण। तो ये जो अभिकरण होते हैं ना जनजाति विकास, इनका काम क्या होता है? तो जनजातियों से संबंधित जितनी भी योजनाएं हैं उनका प्रॉपर तरीके से क्या करना, क्रियान्वयन कराना। क्लियर है? अच्छा, एक और चीज, अब ये जो कश्यप जी हैं अभी वर्तमान में ये आस्था समिति के क्या हैं, अध्यक्ष हैं। इसके अलावा छत्तीसगढ़ शासन के योजना आयोग जो है उसकी टास्क फोर्स में एक सदस्य के रूप में भी है और जिला और राज्य स्तर के विभिन्न विषयों में ये मास्टर ट्रेनर के रूप में क्या कर रहे हैं, कार्य कर रहे हैं। ठीक है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंस क्या है? सबसे पहले पूछेगा global achievers doctor Bhimrao Ambedkar award 2022 कौन आयोजन करता है, कहां हुआ है, कौन सा एडिशन था, तो बता चुका हूं सिक्स्थ। फिर पूछेगा किसने प्राप्त किया, दौलत राम कश्यप जी। किस क्षेत्र से संबंधित है पूछ देगा, तो याद रखना सोशल वर्क, समाज सेवा। इसके बाद बैगा जनजाति के बारे में पूछेगा, इनका विकास अभिकरण कहाँ है, तो याद रखना अभिकरण जो है इनका कहाँ पर है, कवर्धा में। क्लियर है ये? तो इतनी सारी चीजें जो हैं एमसीक्यू के फॉर्म में आपको देखने को मिल सकती है इस स्लाइड से। चलिए अब नेक्स्ट आ जाते हैं। तो भारतीय खेल प्राधिकरण sports authority of India SAI ने क्या किया है, छत्तीसगढ़ के सात खेल इंडिया सेंटर्स को मंजूरी दे दी है। तो हमारे राज्य छत्तीसगढ़ का जो खेल एवं युवा कल्याण विभाग है उसने प्रस्ताव भेजा था, किसको, एसएआई को, साई बोलते हैं ना अपन, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, कि खेलो इंडिया स्कीम के तहत सात सेंटर्स जो है उसकी स्थापना की जानी चाहिए। और इस प्रस्ताव को क्या मिल गई है, मंजूरी मिल गई है। और इस प्रस्ताव के आधार पर अब छत्तीसगढ़ में सात नए सेंटर्स बनेंगे और कुल सेंटर्स हो जाएंगे कितने, चौदह, फोर्टीन। समझ में आया? तो सात पहले से थे, सात को मंजूरी मिल गई, टोटल हो जाएंगे कितने, फोर्टीन, चौदह। तो कौन कौन से सात नए सेंटर्स हैं? तो एक बालोद में आएगा वेट लिफ्टिंग का सेंटर, उसके बाद बलौदा बाजार में आएगा फुटबॉल का, पाटन दुर्ग, दुर्ग जिले का पाटन, यहां आएगा कबड्डी का, कांकेर में COCO, Raipur में वेट लिफ्टिंग, इसके अलावा रायगढ़ में बैडमिंटन और सुकमा में फुटबॉल। ये सात नए सेंटर्स आएंगे, कुल कितने हो जाएंगे, चौदह। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए ना तो सीधा पूछेगा कितने नए सेंटर्स को मंजूरी मिली है, सात, कुल कितने सेंटर्स हो गए हैं, खेलो इंडिया के, तो ध्यान रखना 14। तो ये दो क्वेश्चन आपको इस स्लाइड से देखने को मिल सकते हैं। चलिए अब आगे देख लेते हैं। विधानसभा उपनिर्वाचन 2022, आपको पता होना चाहिए कि भानु प्रतापपुर विधानसभा जो है इसकी सीट रिक्त हो गई थी। क्यों रिक्त हो गई थी? क्योंकि हमारे विधानसभा के उपाध्यक्ष जो थे, जिनका नाम था मनोज मंडावी जी, इनकी क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी। और इसीलिए यहां पर क्या हुआ? उपनिर्वाचन, बाई इलेक्शन हुआ। और बाई इलेक्शन में दो प्रमुख कैंडिडेट्स कौन थे? तो कांग्रेस की थी श्रीमती सावित्री मंडावी जी और बीजेपी के कौन थे? श्री ब्रह्मानंद नेताम जी। अब मंडावी जी ने नेताम जी को 21,171 मतों से हरा दिया। मतलब जीत कौन गई हैं? श्रीमती सावित्री मंडावी कांग्रेस से। क्लियर है कि नहीं? अब जीत गई हैं तो कांग्रेस में जीतने की या कांग्रेस से जीतने के बाद छत्तीसगढ़ विधानसभा में अब कुल महिला विधायकों की संख्या कितनी हो चुकी है? 16। समझ में आया? तो पहले 15 थी, खैरागढ़ कुछ याद आ रहा होगा, तो पहले 15 थी, सावित्री मंडावी जी जीत गई, अब हो गई कितनी? 16, 16। तो ध्यान आपको रखना है, इसमें से क्वेश्चंस सबसे पहले पूछेगा कि ये जो भानु प्रतापपुर विधानसभा है, इस सीट का आरक्षण किसके लिए? तो अनुसूचित जनजाति, याद रखना एक चीज। दूसरा क्या याद रखोगे, कौन सा नंबर की विधानसभा है? तो 80। नेक्स्ट ध्यान रखना है, इस सीट से जीती कौन है? श्रीमती सावित्री मंडावी। किस पार्टी से संबंधित है? तो कांग्रेस। अगला पूछ देगा कि महिला विधायकों की संख्या, तो अपडेट होकर हो चुकी है 16। तो ऐसे 4 से 5 प्रश्न जो हैं आपको इस बार के प्री में इस स्लाइड से देखने को मिल सकते हैं। क्लियर है? चलिए अब आ जाते हैं अपन नेक्स्ट स्लाइड पर। अब नेक्स्ट स्लाइड में क्या है? जी ट्वेंटी का जो चौथा वित्त कार्य समूह है उसकी बैठक। आपको पता होना चाहिए 1 दिसंबर से जी ट्वेंटी जो कि विश्व की 20 बड़ी अर्थव्यवस्थाओं का एक समूह है, ग्रुप है, उसका प्रेसिडेंटशिप किसके पास आ चुका है? इंडिया के पास आ चुका है। क्लियर है ये? अब इसका जो चौथा वित्त कार्य समूह है, फोर्थ परमानेंट फाइनेंस समिट है, ये होगा।
कहाँ होगा? तो ये होने वाला है छत्तीसगढ़ में। कब होगा? तो सितंबर 2023 में। तो सितंबर 2023 में होगा। कहाँ होगा? छत्तीसगढ़ में। अब ये जानकारी किसने बताई है? तो हमारे मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी ने ट्वीट करके इस जानकारी को दिया। अब ये जो मीटिंग होने वाला है इसकी तैयारी को लेकर एक ऑनलाइन मीटिंग हुई, जिसको लीड कौन कर रहे थे, चेयर कौन कर रहे थे? हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी। क्लियर है कि नहीं? ठीक है। इसी ऑनलाइन मीटिंग में मुख्यमंत्री जी भी शामिल थे, आपको ये फोटो में दिख रहे होंगे। क्लियर है कि नहीं? अब ये जो वर्चुअल मीटिंग थी इसमें हमारी राज्यपाल सुश्री उइके मैडम ये भी बैठक में थी शामिल। क्लियर है कि नहीं? बैठक में संबोधन किनको किनको? तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, इसके अलावा केंद्रीय विदेश मंत्री एस जयशंकर, जी ट्वेंटी के शेरपा अमिताभ कांत, सीएम बघेल जी, इसके अलावा 12 राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों के राज्यपाल और मुख्यमंत्रियों ने बैठक में संबोधन दिया। क्लियर है कि नहीं? अब इससे मैं बात करूं क्वेश्चंस की, तो क्वेश्चंस क्या-क्या आ सकते हैं। सीधा पूछेगा चौथा वित्त कार्य समूह जो है इसका बैठक सितंबर 2023 में कहां पर? तो छत्तीसगढ़। तो दो क्वेश्चन बन गए, पहला कब? तो सितंबर 2023, अ, 23, सितंबर 2023, गलती से 22 बोल दिया हूं तो माफ कर देना, सितंबर 2023। दूसरा पूछेगा कहाँ, तो आपको ध्यान रखना है छत्तीसगढ़। क्लियर है? तो सितंबर 2023 कहाँ? छत्तीसगढ़। क्लियर है कि नहीं? घुमा के और पूछ सकता है कि जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंटशिप अभी किसके पास है, तो ध्यान रखना ये छत्तीसगढ़ के पास है। क्लियर? तो इतने क्वेश्चंस आप यहां से एक्सपेक्ट कर सकते हैं प्री पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट आ जाते हैं अपन यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे पर छत्तीसगढ़ को किया जाएगा सम्मानित। ठीक है भाई, तो यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे पर छत्तीसगढ़ को सम्मानित किया जाएगा 10-11 दिसंबर 2022। तो आप 11 दिसंबर को ये वीडियो पब्लिश होगा तब देख रहे होंगे, उसी समय सम्मानित किया जाएगा। कहाँ किया जाएगा भैया? बनारस में किया जाएगा। क्लियर है? तो ध्यान रखना क्यों किया जा रहा है। तो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स जो हैं उसके संचालन में जो शत प्रतिशत लक्ष्य रखा गया था उसको हासिल करने के लिए, अचीव करने के लिए छत्तीसगढ़ को भारत सरकार क्या करेगी? सम्मानित करेगी। क्लियर है? तो छत्तीसगढ़ को क्या लक्ष्य मिला था? तो छत्तीसगढ़ को कुल 4825, 4825 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, उप स्वास्थ्य केंद्र और शहरी स्वास्थ्य केंद्र जो है उनका उन्नयन करके, मतलब उनको अपग्रेड करके हेल्थ और वेलनेस सेंटर के रूप में क्या करना था? संचालित करना था। समझ में आया? ये लक्ष्य मिला था और हमने क्या किया? तो हमने अभी तक 4887, इसका मतलब हमको 4825 का जो लक्ष्य मिला था उससे हमने 62 ज्यादा मतलब कुल 4887 केंद्रों का संचालन कर दिया। मतलब जितना टारगेट मिला था उस टारगेट को अचीव भी कर दिया, उसको सरपास भी कर दिया। इसलिए केंद्र सरकार छत्तीसगढ़ को क्या करेगी, यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे पर सम्मानित करेगी। क्लियर है? अब अगर क्वेश्चन की बात करें तो प्री में क्या पूछ सकता है कि यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे पर सम्मानित किए गए राज्यों में निम्न में से कौन सा राज्य शामिल है कि नहीं, तो आंसर क्या आ जाएगा, सीजी। ध्यान रखना कब किया गया, एक कहाँ किया गया, तो ये एक दो तीन, तीन क्वेश्चन तो यहीं से बन गए। ठीक है, बहुत डिटेल में पूछना चाहेगा तो पूछ लेगा कितना लक्ष्य मिला गया था यार, मिला था छत्तीसगढ़ को, तो 4825। फिर छत्तीसगढ़ ने कितना अचीव किया है, 4887। इतना डेटा को याद रख लेना, मेरे हिसाब से क्वेश्चन जो है बन जाएगा आपसे। चलिए अब इस वीडियो को एंड करते हैं कुछ विविध तथ्यों से, जो कि अपने आप में सीधा क्या है तो एमसीक्यूज हैं। तो NRLM national rural livelihood mission और मनरेगा के प्रयासों से भारतीय स्टेट बैंक ग्रामीण स्वरोजगार प्रशिक्षण संस्थान एसबीआई आरसेटी इसके द्वारा प्रोजेक्ट उन्नति के तहत प्रशिक्षण पूर्व कर जशपुर जिला जो है वो पूरे प्रदेश में लक्ष्य प्राप्ति में क्या रहा है, फर्स्ट। तो पूछ सकता है एसबीआई आरसेटी में प्रोजेक्ट उन्नति के अंतर्गत लक्ष्य प्राप्ति में कौन सा जिला प्रदेश में नंबर वन, आंसर लोगे जशपुर। अगला पूछेगा भाई कलिंगा यूनिवर्सिटी जो है उनके कुलपति कौन बने हैं, तो डॉक्टर संदीप अरोरा। इस पे अनुमोदन कर दिया है किन्होंने, तो सुश्री अनुसुईया उइके जी ने। क्लियर है? न्यूज को पढ़ोगे ना तो इसमें बहुत सारा जगह, बहुत सारी जगह पर आपको यहाँ पर कुलपति नहीं कुलाधिपति लिखा होगा। तो भैया मैंने इसको जाकर सीधा चेक किया है, किससे, राजपत्र से। कुलपति है, कुलाधिपति नहीं, वाइस चांसलर बने हैं। समझ में आया ना, वाइस चांसलर है, कुलपति नहीं। तो जाके खुद सर्च करके देख लेना, ई गैजेट करके वेबसाइट है, ई गैजेट छत्तीसगढ़ लिखना मिल जाएगा। उसके अलावा निजी क्षेत्र में स्थापित देश और छत्तीसगढ़ का पहला मछली अनुसंधान केंद्र कहाँ बन रहा है, तो बलौदाबाजार भाटापारा जो डिस्ट्रिक्ट है वहां पर रामपुर में लगभग 100 एकड़ के क्षेत्र में स्थापित हो चुका है, बन चुका है यार, बन रहा है बोल दिया, बन चुका है। तो देश और छत्तीसगढ़ का पहला मछली अनुसंधान केंद्र सीधा पूछेगा कहां पर, तो Rampur, Baloda Bazar, Bhatapara. Next, Chhattisgarh state power generation company limited, इसके नए एमडी बने हैं कौन, श्री संजीव कुमार कटियार जी। और उसके बाद फाइनली छत्तीसगढ़ में पहली बार इंटरनेशनल क्रिकेट मैच होने वाला है कब, 21 जनवरी 2023। आप लोग मत जाना, प्री दे देना पहले, उसके बाद जाना। <coughs> किसके किसके बीच हो, बीच होगा, तो भारत और न्यूजीलैंड के बीच होने वाला है। कहाँ होने वाला है, तो Shaheed Veer Narayan Singh international cricket stadium, Nava Raipur, गांव है कौन सा, परसदा, और बताऊं, आज मैं 10 तारीख को वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, 10 दिसंबर, और ये 10 दिसंबर वही डेट है जिस दिन क्या हुई थी, तो वीर नारायण सिंह जी की शहादत हुई थी। आज ही के दिन क्या किया गया था इनको, तो इनको फांसी पे लटकाया गया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लेने के लिए। वैसे तो क्रांति जो है अठारह सौ सत्तावन की, उसने छत्तीसगढ़ के साथ जस्टिस किया नहीं, इसलिए नहीं किया क्योंकि हमारे यहाँ के जितने नायक थे उनको राष्ट्रीय स्तर पर कोई ख्याति प्राप्त नहीं है। तो ध्यान आपको ये रखना है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समकालीन हुई घटनाओं में से एक घटना थी सोना खान का विद्रोह, जिसके नायक थे कौन? शहीद वीर नारायण सिंह। और 10 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन, 1857 का दिन था जिस दिन Raipur के जयस्तंभ चौक पर इनको लगाई गई थी फांसी। क्लियर है ये? ठीक है। तो ये कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी छत्तीसगढ़ के मैंने आपको बता दिए जो कि एग्जामिनेशन में आपको पूछा जा सकता है। एक क्वेश्चन पूछता है इनके बारे में, वीर नारायण सिंह जी कौन सी जनजाति थे, तो ध्यान रखना बिंझवार। ये क्वेश्चन पूछ चुका है पीएससी। चलिए अब इस वीडियो को एंड करते हैं कुछ क्वेश्चंस के साथ। तो पहला क्वेश्चन क्या है, नीति आयोग द्वारा जारी की गई स्वास्थ्य और पोषण की डेल्टा रैंकिंग में किस आकांक्षी जिला को प्रथम स्थान मिला है? आंसर्स आपके सामने हैं, जरूर कमेंट करके मुझे बताएं। अगला है जी ट्वेंटी के चौथे वित्त कार्य समूह की बैठक सितंबर 2023 में कहां आयोजित होने वाली है? ऑप्शंस वंस अगेन आपके सामने हैं। अगला है global achievers award doctor Bhimrao Ambedkar award जो है 2022 से छत्तीसगढ़ के किस व्यक्ति को सम्मानित किया गया है? और फाइनली लास्ट क्वेश्चन क्या है, भानु प्रतापपुर विधानसभा उपचुनाव 2022 में विजय प्रत्याशी कौन है? क्लियर है? तो जितने क्वेश्चंस हैं उनके कमेंट करके मुझे बताइए, कुछ डाउट है तो भी बताइए, मैं सॉल्व करूंगा, कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। ठीक, चलिए तो इस वीडियो को कर देते हैं यहीं पर एंड, और मैं मिलूंगा आप सभी से अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.